नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं कि भगवान महाकाल के आशीर्वाद से आप बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों अब खुश हो जाओ और अब खुशियां मनाओ। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि अब आपको पूरे ग्यारह हजार का दक्षिणा देना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, स्वयं भगवान महाकाल के आशीर्वाद से आपको एक ऐसी खुशखबरी मिले हैं जिसे कि दोस्तों आप तुरंत ग्यारह हजार का दक्षिणा दे देंगे। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि दोस्तों आपके किस्मत में एक बड़ी लॉटरी लग गई है, जो कि दोस्तों आप सुनेंगे तो दोस्तों आपका भी होश उड़ जाएगा। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि भगवान महाकाल के आशीर्वाद से अब आपके जीवन काल में इस महीने के अंदर में भी दोस्तों एक के बाद एक खुशखबरियां अब आपके जीवन में दस्तक देने वाले हैं, जिससे कि दोस्तों लोग भी कहेंगे कि वाह किस्मत हो तो ऐसी। जी हाँ दोस्तों, और आप भी कहेंगे कि हे भगवान हमें इतनी बड़ी खुशखबरी दे दी, हमें यकीन नहीं होता है। जी हाँ दोस्तों,
दरअसल दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सब कुछ ग्रहों का खेल है, सब कुछ कर्मों का खेल है। दोस्तों जैसा जिसने कर्म किया है भगवान उसको वैसा ही परिणाम देते हैं। जी हाँ दोस्तों, और आपके अच्छे कर्म और आपके अच्छे पुरुषार्थ की वजह से आप अपने जीवन काल में बहुत ही सफलताओं को प्राप्त किए हैं। बहुत ही आपने मेहनत करके ऐसा चीज़ हासिल किया है जो किसी और व्यक्ति कर नहीं सकता। लेकिन दोस्तों फिर भी कुछ समय से आप सभी के जीवन काल में ऐसा समस्या, ऐसे आर्थिक तंगियां चल रही है जिनसे आप बहुत ही परेशान हो चुके हैं। लेकिन दोस्तों वो कहते हैं कि अच्छे कर्म करो और फल की चिंता मत करो, क्योंकि दोस्तों फल तो स्वयं भगवान भोलेनाथ देते हैं। जी हाँ दोस्तों, भगवान भोलेनाथ के असीम आशीर्वाद से आप सभी का जीवन बदलेगा, क्योंकि दोस्तों यह समय स्वयं भगवान भोलेनाथ आपके कर्मों का हिसाब करने वाले हैं।
जी हाँ दोस्तों, आने वाले इन तीन से आठ दिनों में
आप सभी के जीवन काल में जो जो खुशखबरियां भगवान भोलेनाथ आपको देने वाले हैं दोस्तों सुनकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, आगे इस वीडियो में हम आपको वह सभी खुशखबरियों के बारे में बताएंगे कि आने वाले तीन दिनों में आपके कौन-कौन से कार्य बनने वाले हैं, किन-किन क्षेत्रों में आपके रास्ते खुलने वाले हैं, कौन-कौन से क्षेत्रों में आपको बड़ा लाभ की प्राप्ति होगी, ग्रहों की बदलती चाल और भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद आप सभी के जीवन काल में प्रत्येक क्षेत्र में क्या-क्या बदलाव करने वाले हैं। साथ ही बात करेंगे कि आने वाले तीन दिनों के अंदर आपको कौन सी महत्वपूर्ण सावधानियां रखनी चाहिए जिनसे दोस्तों आप अपने जीवन काल को और भी ज़्यादा बेहतर बना सके। तो दोस्तों आज का यह वीडियो ग्रह गोचर पर निर्मित पूर्णतः आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभप्रद होंगे। इन्हें बिल्कुल ही मिस करने की गलती ना करें और अच्छे इंसान की तरह वीडियो को अंत तक देखिएगा। दोस्तों यकीन मानिए कि आपका जीवन बदल जाएगा, इस बात की पूरी गारंटी है, क्योंकि दोस्तों स्वयं भगवान भोलेनाथ कहते हैं कि तू मुझ पर यकीन कर, अपने रास्ते पर चलता जा, तेरे साथ कोई है या नहीं है इस बात की फिक्र मत कर, क्योंकि इस बात की फिक्र मैं करूंगा।
क्योंकि तुम्हारा कर्म जैसा होगा तुम्हारा साथ भी वैसा होगा। जी हाँ दोस्तों दोस्तों इतिहास गवाह है कि भोलेनाथ अपने भक्तों को कभी भी निराश नहीं करते। जो भी उनके दरबार पर जाते हैं तो उनका मनोकामना स्वयं भगवान भोलेनाथ पूरी करते हैं। लेकिन दोस्तों आने वाले तीन दिनों के अंदर आपके जीवन काल में इतनी बड़ी खुशखबरियां मिलेगी कि आपने कभी सपने में भी नहीं सोचे होंगे। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों बात करते हैं, शुरुआत करते हैं भगवान श्री कृष्ण के एक बहुत ही अच्छे ज्ञान से। दोस्तों भगवान श्री कृष्ण जी कहते हैं कि कुछ लोगों को छोड़ना इसीलिए जरूरी हो जाता है कि अगर हम उन्हें ना छोड़ेंगे तो वो हमें कहीं का नहीं छोड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, यह बात में अगर आपको सच्चाई लगी हो तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। साथ ही साथ दोस्तों भगवान श्री कृष्ण यह भी कहते हैं कि कभी भी अपने जीवन काल में आगे बढ़ रहे हो, मेहनत कर रहे हो, अगर आपको सफलता भी मिली है तो उन सफलताओं पर कभी भी घमंड मत करना, क्योंकि घमंड भगवान का आहार होता है। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि अपने रूप और रुपए का कभी भी घमंड नहीं करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों मोर को उनके पंखों का बोझ ही ऊंचा उड़ने नहीं देता है। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों यह बात अगर आपको अच्छी लगी हो, सटीक लगी हो तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें और इनके लिए कमेंट बॉक्स में लिख दें जय श्री कृष्ण, राधे राधे। और दोस्तों इस चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सिलेक्ट कर लें। तो दोस्तों बात करते हैं कि यह तीन दिनों के समय अवधि में भगवान भोलेनाथ के असीम आशीर्वाद से आपके नसीब में क्या-क्या लिखा है, आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में, प्रत्येक क्षेत्र में क्या-क्या बदलाव होने वाले हैं, बात करते हैं पूरे विस्तार से।
दोस्तों आज ग्रह गोचर आपके लिए बहुत ही अनुकूल है। अब अपने विवेक और समझदारी द्वारा महत्वपूर्ण उपलब्धि हासिल करेंगे। कोई प्रॉपर्टी संबंधी काम भी बन सकता है। कहीं भी निवेश करने के लिए समय बहुत ही अनुकूल है। निकट भविष्य में फायदा होगा। धार्मिक गतिविधियों में भी आस्था बढ़ेगी। साथ ही साथ अपनी योजनाओं को क्रियान्वित करने का उचित समय है। अपनी योग्यता को पहचानें। आज आपके साथ कुछ ऐसी सुखद घटना होगी जिसे आप खुद भी आश्चर्यचकित रह जाएंगे। घर में मेहमानों की आवाजाही रहेगी तो आपसे मेल मिलाप सबको खुशी प्रदान करेगा। ग्रह गोचर आपके लिए कोई शुभ अवसर प्रदान करने वाला है जो कि भविष्य में बहुत ही लाभदायक साबित होंगे। प्रतिष्ठित लोगों से मुलाकात लाभदायक और सम्मानजनक रहेगी तथा आपका व्यक्तित्व में भी निखार आएगा। घर के रखरखाव संबंधी वस्तुओं की शॉपिंग भी होगी।
दोस्तों आपका ग्रह गोचर बहुत ही अनुकूल बना हुआ है। सिर्फ उचित समय पर उचित निर्णय लेने की जरूरत है। यह समय आप जितना परिश्रम करेंगे उसी के अनुरूप आपको उचित परिणाम भी हासिल होंगे। विद्यार्थियों को भी पढ़ाई से संबंधित कोई समस्या दूर होगी। तो इन तीन दिनों के समय अवधि में लाभदायक और खुशी भरी परिस्थितियां बन रही है। युवाओं को भविष्य संबंधी फैसले लेने के लिए उनके अंदर हिम्मत आएगी। प्रॉपर्टी संबंधी कोई रुका हुआ काम बन जाने से सुकून और राहत मिलेगी। परिवार के साथ धार्मिक यात्रा संबंधी प्रोग्राम भी बन सकता है।
इनके साथ साथ दोस्तों आपको इन दिनों में कुछ सावधानियां भी देखकर चलनी होगी। कोई भी नकारात्मक परिस्थितियां बनने पर घर के अनुभवी सदस्यों की सलाह मशवरा अवश्य करें।
किसी रिश्तेदार को लेकर आपके अंदर शक या वहम जैसी स्थिति उत्पन्न हो सकती है और इसी की वजह से संबंधों में भी खटास आएगी। समझदारी और शांति से काम लें। ध्यान रखें कि कोई बीती हुई नकारात्मक बात आपका आज भी खराब कर सकता है, इसलिए वर्तमान गतिविधियों पर ही ध्यान दें तथा खुद को व्यस्त रखें। विद्यार्थियों को अपनी पढ़ाई पर और अधिक ध्यान देने की जरूरत है, लापरवाही न करें। व्यावसायिक गतिविधियां अपनी देख रेख में ही करवाएं। कर्मचारियों का भी उचित सहयोग रहेगा तथा कार्य क्षमता में भी वृद्धि आएगी। नौकरी में पदोन्नति के अवसर बन रहे हैं। कुछ अधिकारियों के साथ संबंधों में मधुरता बनाकर रखें। अपने व्यक्तिगत गतिविधियां किसी के समक्ष भी जाहिर न करें, आपके लिए कोई परेशानी खड़ी कर सकती है। परिवार के किसी सदस्य के नकारात्मक व्यवहार से तनाव रहेगा, परंतु डांट फटकार की बजाय दोस्ताना व्यवहार रखकर समझाने का प्रयास करें। कार्य क्षेत्र पर अपनी उपस्थिति अनिवार्य रखें तथा अपने योजनाओं को सार्वजनिक न करें। आपका अपना ही कोई कर्मचारी आपकी योजनाओं को लीक भी कर सकता है। यह समय अपने काम के प्रति और अधिक मनन चिंतन करने की जरूरत है। दोस्तों, इन तीन दिनों का समय आपके लिए बहुत ही सकारात्मक रहेगा तथा आप खुद को ऊर्जावान महसूस करेंगे। घर में कोई मांगलिक कार्य संबंधी योजना बनेगी तथा परिवार और सामाजिक गतिविधियों में आपका विशेष योगदान रहेगा। आय और व्यय में संतुलित बना रहेगा। अपने व्यावसायिक प्रतिनिधियों की गतिविधियों के प्रति बिल्कुल ही लापरवाही न करें। आपकी समझ और सूझबूझ से कार्यस्थल पर लिए गए ठोस निर्णय बेहतरीन साबित होंगे और कामयाबी भी मिलेगी। अपने काम करने का तरीका किसी को शेयर न करें। वहीं दोस्तों, आपके लव लाइफ के बारे में बात करें तो घर परिवार में सुकून भरा वातावरण रहेगा। पति पत्नी के बीच रोमांटिक संबंध बने रहेंगे। जीवन साथी तथा परिवारजनों का आपके पूर्ण सहयोग रहेगा। प्रेमी प्रेमिका को मुलाकात का अवसर सुलभ हो सकता है। वहीं आपके स्वास्थ्य के बारे में देखा जाए तो स्वास्थ्य ठीक रहेगा। बदलते मौसम की वजह से सुस्ती हावी हो सकती है। महिलाएं अपने स्वास्थ्य के प्रति विशेष रूप से सजग रहें। अपने खान पान और दिनचर्या के प्रति लापरवाही बिल्कुल न करें और सकारात्मक दृष्टिकोण बनाकर रखें। चलिए दोस्तों, बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, यह जो उपाय हम आप सभी को बताने वाले हैं या लगातार चार सोमवार को कर लेंगे तो दोस्तों आपके घर में धन धान की कभी कमी नहीं होगी। सोमवार के दिन भगवान शिव के मंदिर में जाकर दूध मिश्रित जल भगवान भोलेनाथ के शिवलिंग पर अर्पण करें तथा अभिमंत्रित रुद्राक्ष की माला से ओम सोमेश्वराय नमः का 108 बार जाप करें, अर्थात एक माला करें। और दोस्तों उस दिन पांच पत्ते वाले बेलपत्र शिवलिंग पर चढ़ाएं। इससे दोस्तों आपके घर में धन धान की कभी कमी नहीं होगी। वहीं दोस्तों आप बात करते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों आपका भाग्यशाली रंग नीला है और भाग्यशाली अंक छह है। दोस्तों भगवान महाकाल का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय महाकाल जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।